कि सबने महबबत पर पढ़ी में मा पर पढ़ना चाहूंगा शशांग शुकला है मेरा नाम और मैं बस्ती से हूँ और शुनाना चाहूंगा कि महबबत में जो उल्जन होती है मा के प्यार में और महबूबा के प्यार में उस पर सुनियेगा कि खुदाया है बड़ी उल्जन एक को मेरी मा दूसरे को महबूबा बनाया है और मेरे माने मेरे आख में देखे नहीं आसू एक मेरा महबूब है जिसने मुझे राद भर रुलाया है और मुखबत सब्द को मा से ही समझ पाया हूँ कि जब भी मुस्कुराया हूँ मा के साय में मुस्कुराया हूँ और गम क्या चीज है मौत भी पीछे हट जाती है मेरी मा मुझे रोज जब गले से लगाती है और एक बुढ़े बाप का दर्द है उसके बाद मैं अपनी पोईटरी पे आऊँगा कि मेरा दामन भी अब खुशियों से भरा होता मेरा दामन भी अब खुशियों से भरा होता एक पोधा सूकता नहीं इसे पानी दिया होता और कपकपाते हाथ में लाठी की नहीं थी जरूरत मेरे साथ में अगर मेरा बेटा खड़ा होता मेरे साथ में अगर मेरा बेटा खड़ा हुआ था और मेरी सीर्षक है पोट्री का कि बहुत लाचार मजबूर होके वो बिद्धा अश्रम में आया होगा और बिद्धा अश्रम की कहानी है मैं गया था तो वहाँ पे देखा था सुनिएगा कि दर्द को महसूस किया है मैं दर्द से मिलवाता हूँ आपके जवानी को मैं बुढ़ापे में लेके आता हूँ आपके जवानी को मैं बुढ़ापे में लेके आता हूँ सुनिएगा कि बहुत मजबूल लाचार होके वो बिद्धा अश्रम में आया था सुना है उसके बहुबेटों ने उसे खूब सताया था और कपकपाती हाथों में जुर्यां आखों में नमी थी दिल भरा हुआ था उसका पर अपनों की कमी थी बहुत मजबूल लाचार बेशहारा दिख रहा था जैसे महंगे बजार में बेमूल बिक रहा था जैसे महंगे बाजार में बेमूल बिक रहा था और भीग गया था चस्मा आसू से तो उसने चस्मा हटाया था भीग गया था आसू चस्मा से भीग गया था चस्मा आसू से तो उसने चस्मा हटाया था बहुत मजबूर लाचार होके उबिद्धास्रम में आया था और मौसम क्या था? कि बहुत गर्मी थी, वहाँ मौसम भी साथ नहीं दे रहा था मजबूरी में कहते हैं कि भगवान भी काम में नहीं आता कि बहुत गर्मी थी वहां मौसम भी साथ नहीं दे रहा था छत नीचे थी पंखा धीरे धीरे चल लहा था और अश्क सूख गए थे आखों की रोसनी जा रही थी उस समय भी उसको अपने बेटे की याद आ रही थी और कुछ कह नहीं पाया पर अंदर से चिलाया होगा कुछ कह नहीं पाया और से चिलाया होगा बहुत मजबूर लाचार होके बिधास रमाया होगा और लाश्ट लाईन है देखेगा कि सास थम रही थी लाश्च समय था उसका और उसकी इच्छा थी सास थम रही थी, नबज भी जमने लगी थी, धड़कने धीरे धीरे करके थमने लगी थी, आँख जम गई थी, शरीर इस्थिर पढ़ गया था, सायदो दर्द को मात देकर मर गया था. और आँख खुली थी, उसने बेटे को बुलाया था, बहुत मजबूर लाचार होके उविध्धास्रम में आया था, बहुत बहुत धन्यवाद. अज़र बन्यवाद tilted gाल़ को बातान आँख और एक पूली तूंगे, बहुत मत दो, झाल झाल